बारिश के मौसम में अगर ये वाले पकोड़े आपने नहीं खाए हैं तो चलिए आज बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं गई थी अपनी छत पर, वहाँ से लाई हूँ मैं काफ़ी सारा पुदीना काट कर और इसे मैंने बढ़िया से साफ़ करके धो के काट लिया है। पुदीने को एक बाउल में ट्रांसफ़र करके अब इसमें डाल दिया है एक कटोरी बेसन और अब मैंने इसमें एक चम्मच लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल दिया है और एक बड़ा चम्मच डाल दिया है इसमें धनिया, थोड़ा सा डाला है गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन पकौड़ों को बनाना बहुत ही आसान है और चाय के साथ तो ये पकौड़े बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और ये पकौड़ों का बैटर हमारे बिल्कुल तैयार है। और इधर हमने तेल अपना गर्म करने के लिए रख दिया था। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और अब हम इसमें एक एक पकौड़े डाल देंगे। जितनी पैन में जगह है उतने पकौड़े इसमें डाल के एक साइड से बढ़िया से पकने देंगे। एक साइड से पकने के बाद अब हम पकौड़ों को पलट देंगे और दूसरी साइड से भी बढ़िया से पकने देंगे। पकौड़ों को दोनों साइडों से उलट पुलट करके बढ़िया से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। ये पकौड़े बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं, इनमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। और ये देखिए पकौड़े हमारे बनकर बिल्कुल तैयार हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप भी इन पकौड़ों को इस तरह से बना के अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें। एक नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। Thank you.